What's up guys, welcome back to my channel. आप सभी का स्वागत है Minecraft के एक और ब्रांड एपिसोड में। तो गाइस आज हम लोग एक मस्त वाला मैप खेलने जा रहे हैं जिसका नाम है Skyfactory v3। ठीक है, तो ये मैप हम लोगों को सजेस्ट किया था हमारे चैलेंजर भाई साहब ने और बोला था कि इसमें हम लोगों को एंडर ड्रैगन को बीट करना है एंड वगैरह वगैरह बहुत सारे टास्क है। तो इसमें हम लोग let's see कि इसको स्टार्ट कैसे करते हैं। एंड ये हमारा हम लोग को जस्ट एक डर्ट ब्लॉक एंड एक ट्री है एंड उसको हम लोगों को टर्न करना है पूरे एक फैक्ट्री में। तो देखते ही कितना चैलेंजिंग होता है। तो चले फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस, तो हम लोगों को यहाँ पे थोड़े बहुत सामान दिए गए हैं, जैसे कि Skyfactory ट्यूटोरियल बुक है, तो इसको ओपन कर लेते हैं हम लोग। ओके, हम लोग को कुछ दो बुक्स मिले हैं। आ, ये है Skyfactory इंडोनेशिया एंड ये है यूएसए। तो यूएस वाला पढ़ लेते हैं। If you are playing this without some of the recommended add-ons, you are missing out some of the fun content of all this add-ons और पैंक्स। ओके, तो ये बेसिक सा है। ओके, तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो लिखा है break the tree below you and use the wood to expand your platform, replant the tree and grow it with bone meal. Okay, तो बोन मिल से हम लोगों को इसको ग्रो करना होगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो नीचे चल लेते हैं। एंड इसका थोड़ा बहुत बेसिक नॉलेज है मुझे, तो मैं यहाँ पे अपना टाइम जो है वो वेस्ट नहीं करने वाला हूँ। एंड यप, इतना एक और जस्ट नहीं नहीं भाई, पहले तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये लीव्स जो वो टूटने स्टार्ट हो गए, तो मेरे को यहाँ पे फटाफट से जो है एक ओके सैपलिंग मिल गया है। एनीवेज, तो मैं I guess इसको नहीं तोड़ना। ओके, डर्ट है यहाँ पे, संभल के रहना पड़ेगा। एंड यहाँ पे मैं अपना पहला क्राफ्टिंग टेबल प्लेस कर देता हूँ। एंड यहाँ से हम लोग को थोड़े बहुत स्टिक्स बना लेने चाहिए एंड उससे बनाना चाहिए क्रुक। तो क्रुक से हम लोग जो है आ, इन सभी को जो है तोड़ सकते हैं एंड इनसे जो है डायरेक्टली सैपलिंग्स जो है वो बना सकते हैं। तो इसमें कुछ कस्टम्स रेसिपीज़ वगैरह ऐड की गई हैं एंड इसमें ढेर ढेर सारे मॉड्स हैं। ठीक है, तो अगर आप लोगों को इसको खेलना है तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ओके, एंड थोड़े बहुत लीव्स मेरे नीचे गिर गए। एनीवेज, एंड इसको जो मैं यहाँ पे प्लेस कर लूँगा। एंड यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल तो थोड़े बहुत स्लैब्स बनाने होंगे हम लोगों को। तो स्लैब्स बना लिए मैंने एंड हम लोग जो है थोड़ा बहुत एरिया एक्सपांड कर लेते हैं ताकि हम लोग ट्री के वुड की वजह से नीचे ना गिर जाए। ठीक है, here we go. Okay, and एक और लेयर मैं ऐड कर देता हूँ हर एक साइड पे, आ, ताकि लीव्स की सफोकेशन की वजह से ओ, इसके नीचे लगा दिया मैंने। एनीवेज लीव it. And अभी हम लोगों को बोला था कि बोन मिल से जो है प्लांट को उगा लेना है, तो मैं यहाँ पे बोन मिल से प्लांट्स को उगा देता। ओ भाई, प्लांट उग चुका है एंड ये बड़ा वाला पेड़ है शायद से, मेरे ख्याल से आ, नहीं बड़ा वाला नहीं है। एनीवेज नो प्रॉब्लम। तो यहाँ से थोड़े बहुत और वुड्स निकाल लेते हैं हम लोग एंड इसको जो वापस से रिप्लांट कर देंगे ताकि हम लोग के पास थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा वुड आ जाए फॉर the अपना बेस को एक्सपांड करने के लिए। ओके तो here we go and गलती से भी इस डर्ट ब्लॉक को नहीं तोड़ देना है मेरे को। एंड यहाँ से हम लोग जो है आप लोग देख सकते हैं एक सैपलिंग खुद का बना सकते हैं। जस्ट ओक लीफ से, कोई भी लीव हो आपको ओक सैपलिंग ही मिलेगा बस। ओके तो इसको लेकर के यहाँ पे प्लेस कर देते हैं एंड यहाँ पे हम लोग को एक और सैपलिंग मिल चुका है तो उसको भी कलेक्ट कर लेते हैं। एंड इस पर जो है फिर से बोन मिल मार देते हैं। ओ ओ शिट। ओके गाइस, तो मैं मरने के बाद यहाँ पे स्पॉन हुआ हूँ and this was really a very bad idea and hopefully हमें एक सैपलिंग मिल गया जो कि कम से कम नसीब की बात है, नहीं तो अगर सैपलिंग नहीं मिलता तो मैं क्या ही करता भाई। एंड बाय the way अगर आपको नहीं मालूम तो ये वर्ल्ड का जो टिक स्पीड है वो फाइव पे है, पता नहीं क्यों, लेकिन मैं इसको ऐसे ही रहने देने वाला हूँ, मैं इसके साथ कुछ छेड़छाड़ नहीं करता। ओके एप्पल मिल गया हमें एंड अनटिल एंड अनलेस हम लोग अपना, भाई साहब ये क्या हो रहा है, हम लोग को सैपलिंग्स बहुत सारे मिल रहे भाई। ओके दो दो सैपलिंग्स मिल चुके हैं हमें एंड सारे इन सबको जो है मैं तोड़ देने वाला हूँ because नहीं एक सेकेंड रुको, मैं यहाँ से क्राफ्टिंग टेबल से एक और एक्स्ट्रा क्रुक बनाने से अच्छा रहने दो। मैं फर्स्ट ऑफ ऑल तो बेस एक्सपांड करता हूँ, ये क्या है, ओके इसका बाद में देखेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल तो स्लैब्स ले लेते हैं एंड बेस एक्सपांड कर लेते हैं थोड़ा ताकि हम लोगों को दिक्कत ना हो। ओके तो यहाँ पे मैं प्लेस करना, ओके तो इतना कुछ सा मैंने किया है एंड अभी हम लोग जो है इन सबको तोड़ देते हैं एंड या फिर we go, सब टूट गए। एंड अभी मेरे को एक क्रुक बनाना चाहिए था लेकिन मैंने नहीं बनाया, तो इस पेड़ का उगने का इंतज़ार कर लेते हैं। ओके गाइस, तो ये पेड़ उग चुका है तो मैं इसको काटना स्टार्ट करता हूँ ताकि हम लोग जो एक क्रुक बना सके अपने लिए। आई I mean mean, दो क्रुक बनाना पड़ेगा, एक का तो ट्यूटोरियल बुक लेना पड़ेगा वापस से एंड ताकि हम लोग जो आगे के टास्क वगैरह जो उसको कंप्लीट कर पाए एंड नई नई चीज़ें जान पाए। भाई साहब इतने सारे लीव्स हैं लेकिन इधर वुड बहुत कम था। ओके एनीवेज थोड़ा बहुत हम लोग को स्टिक्स बनाना है एंड लगेगा एक क्रुक। ओके तो ये क्रुक को पहले इस्तेमाल कर लेते हैं सो that uh, हम लोगों का डैमेज क्रुक हो जाएगा, तब हम लोग इसको जो एक ट्यूटोरियल बुक के तौर पे कन्वर्ट कर लेंगे। ओके तो यप सारे को तोड़ लेता हूँ मैं फटाफट से। ओके तो यहाँ पे मैंने सभी को तोड़ लिया एंड इस वुड को भी तोड़ लेते हैं एंड वापस से जो मैं यहाँ पे जो एक सैपलिंग प्लेस कर देता हूँ एंड यहाँ पे आ जाते हैं हम लोग। एंड अभी हम लोग को थोड़ा वुड बनाना चाहिए एंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हो बहुत सारा सामान जो है वो आ जाता है। तो अभी फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम लोगों को बनाना होगा एक ट्यूटोरियल बुक जो कि कुछ इस तरीके से बनता है। तो इसको ओपन कर लेते हैं जिससे हम लोगों को दो बुक्स मिलेंगे। यप ये रहा। तो अगला टास्क है हम लोग का गैदर लीव्स। क्रुक बना ले हम लोग ने sieve, craft a sieve and interact it using dirt. You can craft dirt using nine leaves. Okay तो हम लोगों को सीव बनाना पड़ेगा। तो सीव कैसे बनाते हैं भाई? आ, तो यहाँ पे सर्च कर लेते हैं S E I S E V, sieve का स्पेलिंग क्या है भाई? एस आई वी ए क्या? हाँ नहीं S E S I ओके, तो ये रहा सीव। तो स्टिक्स चाहिए रहेगा एंड हम लोग को चाहिए रहेगा वुड। तो स्टिक्स बनाना पड़ेगा थोड़ा। तो स्टिक्स बन गए एंड ये रहा हमारा सीव बन के तैयार हो चुका है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं यहाँ पे थोड़ा बहुत और बेस एक्सपांड कर लेता हूँ। ओके, तो मैं यहाँ पे एरिया एक्सपांड कर रहा था एंड तब तक जो है ये हमारा एक और पेड़ जो है वो बड़ा हो चुका है, तो मैं इसको तोड़ने वाला हूँ। एंड एक और क्रुक बनाना पड़ेगा हम लोगों को so that we can use it for gather the leaves and making the dirt. And मैंने यहाँ पे एक और लीव वेस्ट कर दिया एंड पता नहीं मैं इतने लीव्स वेस्ट क्यों कर रहा हूँ। एंड मेरा क्राफ्टिंग टेबल उस साइड को है, यप ये रहा। तो यहाँ से थोड़े बहुत हम लोगों को स्टिक्स बनाना है एंड बना लेना है क्रुक। तो क्रुक से वापस हम लोगों को सारे लीव्स को तोड़ लेना है। एंड मेरे को एक सैपलिंग मिला, एक या दो तीन सैपलिंग मिल गया भाई। इतना जल्दी जल्दी एक तो सारे जो है लीव्स जो है वो अपने आप टूटने लगते हैं क्योंकि इसका टिक स्पीड भाई फाइव पे है। एंड बहुत जल्दी रात भी हो गई इधर भाई, इतना जल्दी रात कैसे हो गई यार। एनीवेज ठीक है, तो हम लोगों ने सब कुछ तोड़ लिया। एंड यहाँ पे एक और बार से लगा देते हैं एक आ, ये सैपलिंग। एंड मैं थोड़ा बहुत और जो है हम लोगों को चाहिए रहेगा वुडन प्लैंक्स, तो हम लोगों को आई मीन वुडन स्लैब्स चाहिए रहेगा, तो वुडन स्लैब्स और थोड़ा बहुत बना लेते हैं। एंड मैं इसको एक और लेयर एक्सपांड करने वाला हूँ, उसके बाद अपना सीव का जो काम है वो हम लोग शुरू करने वाले हैं। ओके गाइस, तो here we go. And मैं यहाँ पे जो अपना सीव रखने वाला हूँ एंड थंडरिंग हो रहा है भाई। एंड ये सीव का काम हम लोगों को देखना है। आ, तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम लोगों को यहाँ पे डर्ट बनाने बोला था उन लोगों ने। ओके, डर्ट बना सकते हैं हम लोग। <clears throat> नौ लीव से एक डर्ट, वाह भाई सही है। एनीवेज तो मैं इन सभी को तो सीव नहीं करने वाला, मैं इसमें से पांच डर्ट को सीव करने वाला हूँ, just something like this. Okay, क्या क्या अलग अलग सामान मिल रहा है भाई, कॉबलस्टोन के पेबल्स वगैरह भी मिल रहे हैं। एंड मैं यहाँ पे बस इतने को सीव करने वाला हूँ। एंड यहाँ पे इसको आ, एक सेकंड, एक दो तीन, मतलब यहाँ पे लगाना पड़ेगा मेरे को, इसके बाद ही लगा देता हूँ मैं तो बोल रहा हूँ। एंड यहाँ पे एक sapling, here we go. And ये क्या है भाई, पेबल्स, पेबल से कुछ बना सकते हैं हम लोग, कॉबलस्टोन। ओ भाई पेबल्स हम लोग कॉबलस्टोन बना सकते हैं, नाइस वन यार। कॉबलस्टोन के टूल्स वगैरह भी बना सकते हैं मतलब हम लोग, नाइस वन। तो हम लोग यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं थोड़ा बहुत टॉर्चेस बनाने वाला हूँ क्योंकि मेरे को एक चारकोल मिला था। एंड यहाँ पे मैं तीन चार टॉर्च प्लेस कर देता हूँ एंड एक यहाँ पे भी कर देता हूँ सो that mobs जो है स्पॉन ना हो, कि मैंने जो है टॉप लेयर पे जो है अपने स्लैब्स लगाए हैं। एंड यप, अभी हम लोग आगे का जो टास्क वगैरह वो थोड़ा बहुत देख लेते हैं। तो हम लोगों ने ये कर लिया, use pebble stone from dirt to get some cobblestone. और तो हम लोग ने ये कर लिया है, use the cobblestone to make cobblestone sapling और make a stone and wooden barrel and put the cobblestone and leaves in them to get water and lava from a cobblestone generator.
ओ नाइस वन। तो हम लोग इसको स्किप करने वाले हैं, लेकिन आ, मैं मेरे पास और कुछ भी है दिखाने के लिए आप लोगों को, तो मैं पहले वही करने वाला हूँ। मैं टास्क के अकॉर्डिंगली नहीं जाने वाला क्योंकि टास्क में बहुत बोर लगेगा नहीं तो। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो यहाँ पे जो पेड़ उग चुका है उनको उसको तोड़ रहा हूँ मैं, एंड फटाफट से टूट जाए तो अच्छा है। एंड यप ये नीचे वाला लास्ट है। एंड क्रूक की मदद से हम लोग वापस से इन सभी को गैदर कर लेंगे सो that हम लोग और जो है डर्ट बना सकें। एंड आप लोग यहाँ पे देख सकते हो खाने का जुगाड़ जो है मेरे को इसी से हो रहा है, बहुत सारे एप्पल्स वगैरह मिल रहे हैं। एंड हम लोग जो इसे सीड भी क्राफ्ट कर सकते हैं by using three oak saplings, मतलब कोई भी लीफ को यूज़ करके, तो थ्री लीव्स को यूज़ करके हम लोग सीड बना सकते हैं एंड उसको प्लांट कर सकते हैं। So that's also very good. And ये कस्टम रेसिपीज़ भाई बहुत हेल्प कर रही है, अगर कस्टम रेसिपीज़ नहीं होती तो इसमें तो खेल ही नहीं सकते थे हम लोग। ओके, तो ये हो चुका अपना इतना काम। एंड अभी हम लोगों को करना क्या है कि हम लोग एक हैमर बना सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं इसको यहाँ पे प्लेस कर दूँ एंड थोड़ा बहुत और डर्ट्स बना लेते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल। ओके, तो डर्ट बना लिया मैंने थोड़ा बहुत और, एंड इसको भी जो है सभी को सीव करने वाला हूँ मैं। जब थोड़ा बहुत और पेबल्स मिल जाए। एक सेकेंड, मुझे स्लाइम बॉल मिला, केल्प भी मिला, वापस से लीव्स भी नहीं, लीव्स वापस नहीं मिले, तीन तीन चारकोल मिला, पेबल्स भी मिला। वाओ नाइस वन यार। ओके, तो पेबल्स का मैं वापस से जो है कॉबलस्टोन बना लेता हूँ। एंड अभी हम लोगों को थोड़ा बहुत वुड्स चाहिए रहेंगे एंड हम लोगों को थोड़ा बहुत स्टिक्स चाहिए रहेगा सो that हम लोग बना सकते हैं एक हैमर। तो हैमर का काम क्या है गाइस कि आप लोग कर क्या सकते हो कि एक दो, अगर समझ लो मैंने कॉबलस्टोन ऐसे प्लेस किया, आप हैमर की मदद से उसको ग्रेवल में कन्वर्ट कर सकते हो। एंड हम लोग ग्रेवल को भी सीव कर सकते हैं फॉर मोर रिसोर्सेज। लेकिन ग्रेवल को अगर आप वापस से तोड़ते हो हैमर से तो आपको मिलता है सैंड। अगर आपका लक ख़राब हुआ तो आपको कभी कभार फ्लिंट भी मिल सकता है। तो सैंड जो आपको और भाई बहुत सारे रिसोर्सेज प्रोवाइड करता है। आप लोग देख सकते हो भाई रेडस्टोन आ चुका है, आयरन नगेट आ चुका है, लैपिस आ चुका है, डायमंड नगेट आ चुका है। तो आप लोग इस मदद एक सेकंड, ये क्या हो गया, इस तरीके से जो आप लोग सारे रिसोर्सेज कलेक्ट कर सकते हो। तो मैं अभी थोड़ा बहुत ग्राइंड कर लेता हूँ, उसके बाद आप लोग से मिलता हूँ। ओके गाइस, तो मैंने यहाँ पे बहुत सारी ग्राइंडिंग की एंड हाँ बहुत थक गया हूँ मैं। एंड यहाँ पे आप लोग देख लो मेरी इन्वेंट्री में बहुत सारा सामान पड़ा हुआ है। एंड यप एक बहुत बड़ा ट्री बन उग गया था, तो उसको तोड़ते तोड़ते जान निकल गई। एंड बट उसने रिसोर्सेज भाई क्या ही दिए, मतलब आप पूछो ही मत। एंड यहाँ पे हम लोग के पास बहुत सारे पेबल्स आ चुके हैं, तो हम लोग यहाँ पे बनाने वाले हैं। ओ ओ ये भी ग्रो हो गया, नाइस वन। यही पेड़ था वैसे जो जल्दी जल्दी ग्रो हो रहा है, बाकी का पता ही नहीं ग्रो हो ही नहीं रहा। एंड यहाँ से हम लोगों को बनाना है कॉबलस्टोन, जो कि बारह कॉबलस्टोन्स बनेंगे। एंड यहाँ से हम लोग फाइनली बना सकते हैं कॉबलस्टोन का सैपलिंग। जी हाँ, इसमें कॉबलस्टोन का सैपलिंग भी है।
तो मैं इस साइड के सैपलिंग को तोड़ के कॉबल स्टोन का सैपलिंग जो है उसको लगाऊंगा, सो that हम लोग के पास बहुत सारा जो है कॉबल स्टोन आ जाए। एंड मेरा ये लिटरली तीसरा या चौथा क्रॉक होगा जो टूटने वाला है। इतना सारा लीव्स मिला था मेरे को, बाप रे बाप, मतलब ऑलमोस्ट पाँच स्टैक के आसपास था एक ट्री से लीव, मतलब आप समझ ही जाओ कि कितना बड़ा होगा वो ट्री। एंड यप, ये ट्रीज जो है जल्दी जल्दी ग्रो हो रहे हैं, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। एंड uh, अभी मैंने एक वुडन एक्स भी बना लिया था। एंड तो यहाँ पे सारे वुड्स भी जो है वो कलेक्ट कर लेता हूँ मैं। एंड मैं आप लोगों को इन्वेंट्री में दिख ही रहा होगा कि कितने सारे वुड्स जो है मेरे पास thirty two half stacks of wood जो है हो चुके हैं हमारे पास। एंड यहाँ पे भी एक लीव है भाई, हर एक लीव जो है वो कीमती है। यहाँ पे मैं थोड़े बहुत और डर्ट्स बनाने वाला हूँ या सीड्स बना लूँ, मैं सोच रहा था नहीं डर्ट ही बना लेते हैं। एंड ये डर्ट को हम लोग इसके अंदर सेव करके रखने वाले हैं, क्योंकि हम लोग इसका जो है यूज़ इसमें करेंगे। किसमें, अपना इसका नाम क्या था मैं भूल गया, सैपलिंग्स वगैरह ग्रो वगैरह करने के लिए। एंड मेरे पास यहाँ पे बोन मिल भी है, तो मैं क्यों ना बोन मिल का इस्तेमाल इस पर कर ही दूँ। एंड ओ ओ भाई एक ही बोन मिल में उग गया। एंड मैं इसको इससे नहीं तोड़ने वाला, मैं तोड़ने वाला हूँ इसको हैमर से, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो यहाँ पे एक स्क्रीनशॉट ले लेते हैं। ओके, तो यहाँ पे मैंने स्क्रीनशॉट ले लिया। एंड मैं सीधा सीधा इसको हैमर से तोड़ूंगा तो मेरे को सीधा जो है वुड्स मिलेगा एंड सीधा मेरे को इन्वेंट्री में ग्रेवल मिलेगा, जो कि बहुत ही ओपी सी चीज़ है। एंड इसको हम लोग क्रुक से तोड़े तो इसका जो सैपलिंग वो नहीं मिलता। यहाँ पे देख सकते हो कितनी जल्दी जल्दी जो इसका सब कुछ टूट रहा है। एंड जल्द से जल्द हम लोग को होपफुली इसमें से एक या दो सैपलिंग मिल जाए, नहीं तो हम लोग को वापस से Cobblestone Sapling को जो है क्राफ्ट करना पड़ेगा। होपफुली इसमें से कम से कम एक सैपलिंग तो मिल जाए। एंड इसके जल्दी जल्दी टूटे लीव्स तो अच्छा है। एंड uh, यहाँ पे ग्रेवल, ओके तो हम लोग को मिल चुका है Cobblestone Sapling, दो तीन मिले हुए हैं, तीन मिल गए भाई, मज़ा ही आ गया। तो इस जगह पे मैं वापस से उगा देता हूँ Cobblestone Sapling को। एंड यहाँ पे भी एक Cobblestone Sapling पड़ा हुआ है। ओके, तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं इधर ग्रेवल को सीव करने वाला हूँ, क्योंकि मेरे को आयरन इनगट्स वगैरह भी चाहिए। तो मैं ग्रेवल को यहाँ पे सीव कर लेता हूँ, देख लेते हैं कि कितना सारा सामान मिलता है ग्रेवल से। तो ग्रेवल से जो आयरन इनगट्स वगैरह ज़्यादा मिलते हैं, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि हम लोग को नौ आयरन इनगट मिल चुके हैं। मतलब हम लोग एक आयरन का जो इनगट है उसको craft I mean sorry nugget मिल गया, मतलब इसका जो इनगट हम लोग उसको क्राफ्ट कर सकते हैं। एंड अगर आप लोगों को आ, मैं बताना भूल गया तो इसको जो है मैंने क्राफ्ट कर लिया वुडन बैरल। आपको तीन तीन छः एक सात सात वुडन लॉग्स लॉग्स का बोल रहा हूँ, प्लैंक्स चाहिए रहेगा। तो उसको जस्ट यू शेप में रखना है एंड वुडन बैरल मिल जाएगा आपको। तो उसके अंदर अगर आपने लीव डाला तो आपको थोड़ी देर बाद जो है उसको पानी में कन्वर्ट हो जाएगा ये। तो this is a very good thing.
पानी का जुगाड़ भी हो गया, अभी लावा का जुगाड़ भी हम लोग करेंगे। तो यप ये एक एक ही में उग जा रहा है भाई, मज़ा ही आ गया। आ, मैं सोचा कि दो तीन यूज़ हो जाएगा। एनीवेज तो मतलब हम लोग तीन पेड़ और उगा सकते हैं I guess, अंदाज़ा तो यही है। Let's see कि कितना कुछ हम लोग कर सकते हैं। एंड अभी हम लोग जो है वापस से ये चार जो कॉबलस्टोन है इसको नहीं, इसको हाँ मैं इसको एक को तोड़ने वाला हूँ। अरे ये क्या होता है बार बार। एंड हम लोग जो है ग्रेवल कितना मिला, सात है हमारे पास, तो इन सात को भी जो है सीव कर लेते हैं। एंड होपफुली हम लोग के पास तीन आयन इनगट बनाने जितना आयन का जो नगेट्स है वो आ जाए। एंड कितना हुआ हमारे पास आयन के नगेट्स, पंद्रह आयन नगेट्स हुए। ओके, थोड़ा बहुत और चाहिए रहेगा। एंड हम लोग अपना अगला सैपलिंग भी बना सकते हैं जो कि है Coal Sapling. तो Coal Sapling जस्ट कॉबलस्टोन, एक Cobblestone Sapling बीच में रखना है एंड कोल को साइड साइड में रखना है। तो Coal Sapling भी बना लेते हैं हम लोग फटाफट से। एंड अभी हम लोगों को चाहिए रहेगा थोड़ा बहुत डर्ट, क्योंकि हम लोगों ने यहाँ पे जो है एक दो तीन चार का स्पेस छोड़ा। एंड इसके बाद भी जो हम लोगों को लगाने पड़ेंगे, तो मैं थोड़ा बहुत और बेस एक्सपांड कर लेता हूँ एंड थोड़ा बहुत प्रोग्रेस कर लेता हूँ, उसके बाद आप लोग से मिलता हूँ। ओके गाइस, तो सूरज निकल रहा है एंड चंद्रमा जा रहे हैं, डूब रहे हैं। एंड यहाँ पे हमारी प्रोग्रेस भाई आप लोग देख ही सकते हो, बहुत मस्त वाली प्रोग्रेस कर ली हम लोगों ने। चार आयरन इनके इनगट्स आ चुके हैं। एंड अभी आ, हम लोग के पास और थोड़ा बहुत डर्ट्स वगैरह है, आई मीन डर्ट बना सकते हैं हम लोग। तो मैं थोड़ा बहुत और एरिया एक्सपांड करूँगा एंड ये इस एरिया को मैं पूरा सैपलिंग से भरने वाला हूँ, ठीक है। तो तो that's it for today guys. Video अच्छा लगा तो लाइक कर देना, चैनल पे तो सब्सक्राइब कर देना। मीटिंग हो नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद एंड वंदे मातरम।